सुप्रभात बच्चों, मैं आशा करती हूँ आप सब घर पर हैं और सुरक्षित हैं। बच्चों, आज हम आपके पाठ्यपुस्तक कोपल से एक नए पाठ को जानने वाले हैं। तो बच्चों, आपको मैं कुछ दिखा रही हूँ, आप इन्हें देखिए और बताइए ये क्या है। इन्हें हम क्या बोलेंगे? ल, क, ब, फ, ये सब क्या है? बिल्कुल सही, इन्हें हम बोलेंगे वर्ण। अगर हम इन वर्णों को सजा कर लिखेंगे तो शब्द बनेंगे। कैसे देखते हैं। देखिए, ये है फ और यहाँ पे ल है, ये है ल, तो फ और ल, फ और ल दोनों को अगर हम मिलाएंगे तो क्या बनेगा? फल। वैसे ही क और यहाँ म और ल अगर ऐसे मिलाएंगे तो क्या बनेगा? कमल। कमल मतलब लोटस। कमल हमारे भारत का राष्ट्रीय फूल है। बच्चों, शब्द दो तरह के होते हैं, एक तो होते हैं सार्थक शब्द और एक होते हैं निरर्थक शब्द। जिन शब्दों का अर्थ होता है उन्हें बोलते हैं सार्थक शब्द और जिन शब्दों का अर्थ नहीं होता उन्हें बोलते हैं निरर्थक शब्द। जैसे आपने कभी-कभी सुना होगा रोटी शोटी, तो रोटी का तो मतलब होता है जो हम खाते हैं, रोटी चपाती, है ना, पर शोटी क्या होता है? ठीक है, तो एक तो सार्थक शब्द होता है और जो छोटी है वो निरर्थक शब्द है, इसका कोई मतलब नहीं है। उसी तरह से अब देखो मेरे पास कुछ और चीज है, ये देखो ये क्या है? कोमल और सूरज। सूरज का अर्थ होता है और ये कोमल का भी अर्थ होता है, लेकिन क्या इनका अर्थ होता है करस करस और ख हम खहम? हिंदी में तो नहीं होते, है ना। तो इनको बोलते हैं निरर्थक शब्द और इनको कहते हैं सार्थक शब्द। तो ये सार्थक शब्द कहते हैं जिनका अर्थ होता है और ये होता है निरर्थक शब्द जिनका अर्थ नहीं होता। तो चलिए इसको और विस्तार पूर्वक हम सीखते हैं। शब्द। प्यारे बच्चों, देखिए यहाँ पे अध्यापक महोदय श्यामपट्ट पर क्या लिख रहे हैं। आहा, ये ऐसे तो कोई शब्द नहीं होते। मकल, ये क्या शब्द है? हाँ, लेकिन अगर हम इनको सजा कर लिखें तो कमल, बादल और मछली हो सकता है।
तो बच्चों, वर्णों के समूह से शब्द बनते हैं, किंतु ये वर्ण सही ढंग से लिखा जाए तो ही उसके अर्थ होते हैं और वह शब्द कहलाता है। जैसे क, म, ल, कमल, ब, स, बस, फ, ल, फल। तो बच्चों, देखा आपने, वर्णों को यदि हम सही ढंग से जोड़ें तो ही नया शब्द बनता है। यहाँ कुछ उदाहरण है, देखते हैं। र सु ज यानी सूरज, सूरज। ल फू, ये तो कुछ शब्द नहीं होते, फूल फूल। द ल पै यानी पैदल और मल को यानी कोमल। तो देखा बच्चों आपने कैसे शब्दों का निर्माण होता है।
अब जानते हैं शब्द की परिभाषा या अर्थ क्या है। दो अथवा दो से अधिक वर्णों के सार्थक मेल से शब्द बनता है। बच्चों, शब्द दो प्रकार के होते हैं, एक होता है सार्थक शब्द और एक होता है निरर्थक शब्द। जिन शब्दों का अर्थ होता है उन्हें सार्थक शब्द कहते हैं और जिन शब्दों का अर्थ नहीं होते उन्हें निरर्थक शब्द कहते हैं। तो बच्चों, मैं आशा करती हूँ कि आप शब्द को सीख गए होंगे। धन्यवाद।